सवाल नंबर एक, राष्ट्रपति की कार के नीचे अगर बच्चा दबकर मर जाए तो किसके खिलाफ केस होगा? दिया गया जवाब, आर्टिकल 361 के तहत राज्य प्रमुख, गवर्नर और राष्ट्रपति को छूट मिली हुई है, पद पर बैठा हुआ व्यक्ति जिम्मेदार नहीं होगा। सवाल नंबर दो, कोई व्यक्ति किसी गर्भवती महिला के पेट में मार दे और गर्भाशय में बच्चे की मौत हो जाए तो क्या मर्डर केस होगा? दिया गया जवाब, मर्डर केस नहीं होगा, यह नॉट अमाउंटिंग मर्डर का मामला है। आईपीसी की धारा 312 के तहत केस दर्ज किया जाएगा। सवाल नंबर तीन, आपकी दो बेटियां हैं, इसके बावजूद बच्चा पैदा करने को फोर्स किया जाए तो आप क्या करोगी? दिया गया जवाब, एक बच्चे से पूरा परिवार इफेक्ट होता है, इकोनॉमी भी प्रभावित होती है, बेटी हो या बेटा इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सवाल नंबर चार, आपका पति आपसे जॉब छोड़ने को कहे, आप क्या करोगी? दिया गया जवाब, अगर मेरे पति ऐसा कहते हैं तो मैं उन्हें समझाऊंगी, अगर वो पहली बार में ना भी माने पर फिर भी मैं कोशिश करती रहूँगी। सवाल नंबर पाँच, यदि पति आपसे यह कहे कि चार बच्चे पैदा करने हैं तो क्या करोगी? दिया गया जवाब, मैं पहले उन्हें समझाऊंगी, फिर भी वो अगर ना माने तो राइट टू अधिकार से मैं उन्हें साफ मना कर दूंगी। सवाल नंबर छः, राम रहीम मामले में 10-10 साल की अलग-अलग सज़ा क्यों दी गई है? दिया गया जवाब, 2013 में एक संशोधन हुआ था जिसके मुताबिक सभी धाराओं में जिनमें दोष साबित हुआ है उनकी सज़ाएं अलग-अलग चलेंगी। सवाल नंबर सात, आपका पति आपसे बिजनेस के लिए पैसा मांग रहा है, क्या यह मेंटल क्वालिटी में आएगा? दिया गया जवाब, पति अगर एक बार पैसा मांगे तो नहीं आएगा। पत्नी से मदद लेना, प्रॉब्लम शेयर करना उसका अधिकार है। सवाल नंबर आठ, पत्नी का दूसरे आदमी से अफेयर है तो क्या करेंगे? दिया गया जवाब, मैं आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे के तहत उस व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराऊंगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें।